Good morning students, class two, Hindi two. बच्चों, हम पाठ पाँच क्रिकेट कर रहे थे, उसका हमने पाठ मैंने तुम्हें समझा दिया था, कविता हमने पढ़ ली थी, समझा दी थी मैंने, उसके बाद हमने एक्सरसाइज भी उसकी कर ली थी। आज हम उसके शब्दार्थ एक बार करेंगे दोबारा से और फिर प्रश्नोत्तर उसके डिस्कस करेंगे। शब्दार्थ देखेंगे, बैटिंग, बल्लेबाजी, आखिरी, अंतिम, चूर होना, खत्म होना, बैट, बल्ला, क्रीज, विकेट के पास खिंची रेखा, जान, प्राण। इसके बाद अब हम प्रश्नोत्तर देखते हैं। पहले मौखिक प्रश्नोत्तर हैं। पहला है प्रश्न, बच्चे को कौन सा बुखार चढ़ गया? इसका उत्तर है, बच्चे को क्रिकेट का बुखार चढ़ गया। सिर्फ आपको कौन सा की जगह पर क्रिकेट लिखना है। बच्चे को कौन सा बुखार चढ़ गया? बच्चे को क्रिकेट का बुखार चढ़ गया। अब दूसरा देखते हैं, बच्चे ने किसे मज़ा चखाया? सेकंड पैराग्राफ कविता में देखेंगे, सेकंड पैराग्राफ जो है उसकी लास्ट वाली लाइन है, सचिन कपिल को मज़ा चखाया। मिला आपको? सचिन कपिल को मज़ा चखाया। तो क्या है, बच्चे ने किसे मज़ा चखाया? बच्चे ने सचिन कपिल को मज़ा चखाया। पूरी लाइन लिखेंगे बच्चे ने के बाद, बच्चे ने सचिन कपिल को मज़ा चखाया। क्रिकेट खेलते समय गेंद कहाँ जाकर लगी? क्रिकेट खेलते समय गेंद खिड़की पर जाकर लगी। Page twenty nine, first line, गेंद लगी खिड़की में जाकर। तो क्या उत्तर होगा? क्रिकेट खेलते समय गेंद खिड़की में जाकर लगी। बच्चे को कितने डंडे लगे? बच्चे को कितने डंडे लगे? लास्ट लाइन देखेंगे, पहले ऊपर से, गेंद लगी खिड़की में जाकर, शीशा चूर हुआ टकराकर, लेकर डंडा मम्मी आई, सबने छुपकर जान बचाई। मम्मी आई थी उसकी मारने, पड़ गए डंडे मुझ पर चार, उतर गया क्रिकेट का बुखार। तो कितने डंडे पड़े? चार। तो क्रिकेट खेलते समय गेंद कहाँ जाकर लगी? ये हो गया खिड़की पर जाकर। बच्चे को कितने डंडे लगे? बच्चे को चार डंडे लगे। अब इन मौखिक प्रश्नोत्तर को एक बार दोबारा रिपीट कर रही हूँ। बच्चे को कौन सा बुखार चढ़ गया? बच्चे को क्रिकेट का बुखार चढ़ गया। बच्चे ने किसे मज़ा चखाया? बच्चे ने सचिन कपिल को मज़ा चखाया।
क्रिकेट खेलते समय गेंद कहाँ जाकर लगी? क्रिकेट खेलते समय गेंद खिड़की में जाकर लगी। बच्चे को कितने डंडे लगे? बच्चे को चार डंडे लगे। अब हम नीचे आते हैं लिखित प्रश्न उत्तर की तरफ़। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए। अब लिखित प्रश्न उत्तर हैं, तीन दिए हुए हैं। बच्चे के मन में क्या विचार आया? अब बच्चे के मन में क्या विचार आया? क्रिकेट खेलने का विचार आया। बच्चे के मन में क्रिकेट खेलने का विचार आया। आखिरी गेंद पर क्या हुआ? ठीक है, अब देखेंगे लास्ट वाला पैराग्राफ पेज ट्वेंटी एट में। आखिरी गेंद सचिन ने फेंकी, मैंने छक्के की कोशिश की। जब उसने आखिरी गेंद सचिन ने फेंकी तो उसने छक्का मारने की कोशिश की। क्रीज छोड़कर मैंने मारा, डर गया सचिन बेचारा। तो अब क्या होगा उत्तर इसका? आखिरी गेंद पर नहीं, सॉरी, बच्चे, आखिरी गेंद पर क्या हुआ? आखिरी गेंद पर छक्का मारने की कोशिश की और खिड़की टूट गई। आखिरी गेंद पर क्या हुआ? आखिरी गेंद पर मैंने छक्का मारने की कोशिश की और गेंद लगने से खिड़की टूट गई। ठीक है, अब लास्ट क्वेश्चन है, मम्मी डंडा लेकर क्यों आई? क्यों आई थी मम्मी डंडा लेकर? क्योंकि खिड़की का शीशा चूर चूर हो गया था और उसलिए मम्मी को गुस्सा आया और मम्मी डंडा लेकर आई। तो लास्ट क्वेश्चन है, मम्मी डंडा लेकर क्यों आई? मम्मी खिड़की के टूटने पर डंडा लेकर आई। ठीक है, क्या उत्तर होगा इसका? मम्मी खिड़की का शीशा टूटने पर डंडा लेकर आई। अब दोबारा से लिखित प्रश्नों को एक बार देखते हैं। बच्चे के मन में क्या विचार आया? बच्चे के मन में क्रिकेट खेलने का विचार आया। आखिरी गेंद पर क्या हुआ? आखिरी गेंद पर मैंने छक्का मारने की कोशिश की और खिड़की टूट गई। मम्मी डंडा लेकर क्यों आई? मम्मी डंडा लेकर खिड़की टूटने पर आई, या मम्मी खिड़की का कांच टूटने पर मम्मी डंडा लेकर आई। ठीक है, इस प्रकार आप लोग अपने आप ये प्रश्नोत्तर कॉपी में करेंगे। अगर आपको हेल्प चाहिए आप अपने मम्मी पापा की हेल्प ले सकते हैं, बड़े भाई बहन की भी हेल्प ले सकते हैं, और कोशिश करें कि इन प्रश्नोत्तरों को आप लोग अपने आप करें। ठीक है, और आपको कॉपी में मौखिक और लिखित दोनों प्रश्नोत्तर करने हैं। आज का यही होमवर्क है आपका। आपको शब्दार्थ और मौखिक और लिखित प्रश्नोत्तर कॉपी में करने हैं। ठीक है, आज के लिए बच्चों इतना ही है। नेक्स्ट क्लास में अब हम नेक्स्ट चैप्टर चंदा मामा स्टार्ट करेंगे। धन्यवाद।